बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Asalamualikum दोस्तों, मेरा नाम है Sumair और आज की इस वीडियो में मैं आपको एक सस्ता noise cancelling mic का रिव्यू दूंगा। अगर आप यूट्यूब वगैरह के लिए कोई सस्ता माइक ढूंढ रहे हैं तो आप इस माइक को परचेज़ कर सकते हैं। जितने प्राइस में आपको एक नॉर्मल माइक मिलता है उतने ही प्राइस में आपको ऑडियोनिक कंपनी का noise cancelling mic भी मिल जाएगा। तो आप इस वाले को परचेज़ कर सकते हैं। लेकिन परचेज़ करने से पहले आप इस रिव्यू का एंड तक देखें, क्योंकि अभी तक मैंने जो इसके नॉइज़ कैंसिलिंग को चेक नहीं किया है। तो सबसे पहले जो है हम इसे ओपन कर लेते हैं। तो ये किसी बॉक्स में नहीं आता, ये इस तरह के प्लास्टिक के रैपर में आता है। तो इसे खोल लेता हूँ मैं। बॉक्स के बैक साइड पे इसकी कुछ स्पेसिफिकेशन लिखी हुई है। इसके अलावा जो है मैं इस पत्ते को साइड में कर देता हूँ। ये आ गया हमारे सामने माइक। माइक की जो पिन है ये normal three point five M M वाली है, तो आप किसी भी three point five M M jack में इसे लगा सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पे एक फॉर्म है जो कि इस माइक के ऊपर लगाई जाएगी, जिससे ऑडियो क्वालिटी और बेहतर हो जाएगी। माइक के बैक साइड पे आपको एक ऑन ऑफ का बटन मिल जाता है, जिससे कि आप इस माइक को ऑन या ऑफ कर सकते हैं। माइक की जो क्वालिटी है वो अपने प्राइस के हिसाब से सही है, ना ज़्यादा अच्छी है ना ज़्यादा बुरी है। अब जो है मैं इस माइक से एक ऑडियो क्लिप रिकॉर्ड करता हूँ ताकि पता चल सके कि इसकी ऑडियो क्वालिटी किस तरह की है।
ये रिकॉर्डिंग मैं ऑडियोनिक के माइक से कर रहा हूँ। ऑडियो क्वालिटी बेहतर है, लेकिन नॉइज़ कैंसिलिंग नहीं है इसमें। बॉक्स के ऊपर लिखा हुआ है कि ये नॉइज़ कैंसिलिंग वाला माइक है, लेकिन इसमें नॉइज़ कैंसिलिंग बिल्कुल भी नहीं है। मैंने सॉफ्टवेयर के थ्रू जो है आवाज़ को थोड़ा बेहतर करा है, वरना इसमें जो है नॉर्मल माइक की निस्बत थोड़ा कम शोर आ रहा है, लेकिन शोर इसमें भी जो है काफ़ी ज़्यादा है। तो इसलिए नॉइज़ कैंसिलिंग वाला फीचर तो इसका जो है इतना समझ लें है ही नहीं, लेकिन माइक नॉर्मल माइक से काफ़ी ज़्यादा अच्छी है इसकी ऑडियो क्वालिटी। तो अगर आप एक नॉर्मल माइक लेना चाह रहे हैं तो आप फिर आप इस माइक को परचेज़ कर सकते हैं। लेकिन अगर आप नॉइज़ कैंसिलिंग के लिए ही नॉइज़ कैंसिलिंग वाला ही माइक ले रहे हैं तो उसके लिए जो है आप ये वाला माइक ना लें, इसमें कोई भी नॉइज़ कैंसिलिंग वाला आपको फीचर नहीं मिलने वाला। उसके अलावा अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को दबाना। अल्लाह हाफिज़।